नमस्ते बच्चों, कक्षा पाँच विषय गणित में अपने प्रश्नावली एक के प्रश्न हल कर रहे हैं। दूसरा प्रश्न क्या है इसका कि नीचे दी गई संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखें। तो इसमें भी पाँच सवाल है, विस्तारित रूप में किस तरह से लिखते हैं देखिए, जैसे मैं कोई छोटी संख्या लिख रही हूँ, दो अंकों की संख्या है पैंतीस। अब इसका विस्तारित रूप क्या होगा देखिए, तीस प्लस पाँच। ये कैसे बना देखिए, इकाई के स्थान पर क्या है पाँच, तो पाँच इकाई का मान क्या रहेगा, पाँच ही रहेगा। इकाई का मतलब एक, तो पाँच को इसके स्थान इकाई से गुणा करेंगे तो क्या बन गया पाँच। इसी तरह से देखिए तीन दहाई, तीन दहाई के स्थान पर है तो तीन दहाई, दहाई का मतलब होता है दस, तो तीन को दस से गुणा करने पर कितना बन गया तीस, तो इसी तीस प्लस पाँच। इस तरह से जैसे सात सौ इक्कीस है तो इसका विस्तारित रूप लिखेंगे तो सात किस स्थान पर है, सैकड़ा के स्थान पर, तो बन गया सात सौ। फिर दो दहाई के स्थान पर है तो दो दहाई से बन गया बीस, और एक इकाई के स्थान पर है तो रहेगा एक ही, तो ये इसका विस्तारित रूप हो गया। अब अपने पहला प्रश्न देखते हैं जैसे इसका, तो संख्या देखिए क्या है। अब इसमें देखिए वही पाँच अंकों की संख्या है, तो सबसे पहले अपने तीन अंक छोड़कर कोमा लगा लेंगे, तो संख्या क्या बन गई बारह हजार तीन सौ बहत्तर। अब इसका विस्तारित रूप लिखेंगे तो मैं थोड़ा इसमें देखिए, जैसे ये एक किस स्थान पर है, दस हजार के स्थान पर, तो एक किस स्थान पर है, एक दस हजार, एक दस हजार के स्थान पर है। फिर देखिए प्लस दूसरा अंक है दो, ये है हजार के स्थान पर, तो दो के साथ लिखेंगे हजार। फिर प्लस तीन सैकड़ा, फिर प्लस सात दहाई और प्लस दो इकाई। अब देखिए एक दस हजार, तो दस हजार इस तरह से अंकों में लिखेंगे, तो ये जो अंक है ये अपने इस स्थान से क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। तो एक दस हजार से गुणा होगा तो कि एक दस हजार का मतलब कितना हो जाएगा, दस हजार। फिर देखिए दो हजार, तो दो को हजार से गुणा करेंगे तो दो एकम दो और पीछे वाली जीरो वैसे की वैसे, यानी दो हजार हो गया। फिर देखिए प्लस तीन सैकड़ा, तो सैकड़ा का मतलब सौ, यानी तीन को सौ से गुणा करेंगे तो बन गया तीन सौ। फिर देखिए सात दहाई, तो सात दहाई का मतलब दस, तो सात दहाई सत्तर, तो सात दहाई का मान हो गया सत्तर। फिर देखिए दो इकाई, यानी दो गुणा एक, इकाई का मतलब एक, तो दो एकम दो। तो देखिए ये जो संख्या है बारह हजार तीन सौ बहत्तर, इसका विस्तारित रूप क्या हो गया, दस हजार प्लस दो हज़ार प्लस तीन सौ प्लस सत्तर प्लस दो। इस तरह से यानी जो अंक है उसको उसके स्थान से गुणा करके उसका मान आ जाता है। तो ये जो अंक एक है, ये दस हज़ार के स्थान पर है तो इसका मान कितना है? दस हज़ार। दो हज़ार के स्थान पर है तो इसका मान हो गया दो हज़ार। तीन सैकड़ा के स्थान पर है तो इसका मान हो गया तीन सौ। इस तरह से तो लिखना प्रश्न में जो उत्तर लिखेंगे वो सिर्फ इतना ही लिखना है। एक का मान हो गया दस हज़ार प्लस दो हज़ार के स्थान पर है तो इसका मान दो हज़ार प्लस तीन सैकड़ा है तो इसका मान हो गया तीन सौ प्लस सात दहाई से इसका मान सत्तर और इसका दो। उत्तर सिर्फ इतना लिखना है। अब इसका जो दूसरा प्रश्न है वो देखिए, तेईस हज़ार चार सौ चौंतीस। तो अब देखिए कोमा लगाने पर संख्या क्या बन गई, तेईस हज़ार चार सौ चौंतीस। तो ये दो किस स्थान पर है, दस हज़ार के स्थान पर, तो दो दस हज़ार से कितना हो जाएगा, बीस हज़ार। अब देखिए जब आप ज़ीरो लगाते हैं तो कोई गलती नहीं करनी, कितनी ज़ीरो लगेगी तो इसके आगे जितने अंक हैं उतनी ज़ीरो, बीस हज़ार में। अब देखिए एक दो तीन चार, तो देखिए दो के साथ ये चार ज़ीरो लगी तो बन गया बीस हज़ार। अब इसी तरह से तीन हज़ार के स्थान पर है तो इसका मान हो गया तीन हज़ार प्लस चार सैकड़ा के स्थान पर है तो इसका मान हो गया चार सौ प्लस तीन दहाई के स्थान पर है तो इसका मान हो गया तीस और चार इकाई के स्थान पर है तो इसका मान हो गया चार। अब इसका तीसरा प्रश्न देखिए, ये संख्या है तो कितनी क्या है ये, पैंतालीस हज़ार तीन सौ दो। अब देखिए चार दस हज़ार तो इसका मान हो गया चालीस हज़ार। चार दस हज़ार, चार को दस हज़ार से गुणा करेंगे तो दस चौके यानी चालीस हज़ार हो गया। तो कितनी ज़ीरो लगेगी, तो जितने इसके आगे अंक हैं देखिए चार के साथ एक दो तीन चार ज़ीरो, तो ये बन जाएगा चालीस हज़ार प्लस पाँच हज़ार के स्थान पर है तो इसका मान हो जाएगा पाँच हज़ार। अब देखिए पाँच के साथ हज़ार लिखने के लिए कितने ज़ीरो है, तीन ज़ीरो होती है ना, तो इसके आगे भी तीन ही अंक है देखिए। फिर देखिए तीन सैकड़ा यानी तीन सौ प्लस ज़ीरो दहाई, तो ज़ीरो को किसी भी संख्या से गुणा करें, दहाई के स्थान पर दस से गुणा करने पर भी क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। दो ज़ीरो क्यों लिखनी है, क्योंकि ये अंक दहाई के स्थान पर है, तो देखिए इकाई के स्थान पर भी ज़ीरो और दहाई भी इसमें ज़ीरो है तो इसलिए इसमें दो ज़ीरो। अब फिर दो का मान दो ही रहेगा। अब देखिए इसका चौथा और देखिए पांचवा आप इसका स्वयं करेंगे। अब जैसे चौथा है इसका पिचहत्तर हज़ार चार। तो सात दस हज़ार से मान हो गया इसका सत्तर हज़ार। ज़ीरो कितने लगाएँगे इसके आगे? देखिए चार ज़ीरो लगेगी, तो ये बन गया सत्तर हज़ार प्लस पाँच हज़ार के स्थान पर है तो इसका मान हो जाएगा पाँच हज़ार। अब देखिए ज़ीरो सैकड़ा, तो ज़ीरो का मान ज़ीरो ही रहेगा। अब इसमें कितने ज़ीरो लगाएँगे? तीन ज़ीरो लगाएँगे, क्योंकि सैकड़ा के स्थान पर है ज़ीरो और इकाई दहाई के स्थान पर भी इकाई दहाई सैकड़ा, ज़ीरो सैकड़ा इस तरह से लिखेंगे तीन ज़ीरो। फिर देखिए दहाई के स्थान पर भी ज़ीरो है तो इसमें ये दो अंक लिखेंगे, इकाई दहाई दोनों ही ज़ीरो, फिर चार। आगे तीसरा प्रश्न देखिए, नीचे दिए गए विस्तारित रूप को संख्या के रूप में लिखिए। अब आपको विस्तारित रूप दे रखा है, इसे संख्या बनानी है। तो जैसे पहला है चालीस हज़ार प्लस पाँच हज़ार प्लस सात सौ प्लस सत्तर प्लस दो, तो इसे संख्या क्या बनेगी? तो अब देखिए ये इकाई, ये दहाई, ये सैकड़ा, ये हज़ार, ये दस हज़ार। तो दस चालीस हज़ार है तो यानी दस हज़ार के स्थान पर कौन सा अंक है? चार। फिर हज़ार के स्थान पर अंक आ जाएगा पाँच, फिर सैकड़ा के स्थान पर सात, फिर दहाई के स्थान पर सात और इकाई के स्थान पर दो। तो संख्या बन जाएगी पैंतालीस हज़ार सात सौ बहत्तर। इसी तरह से दूसरा है साठ हज़ार plus zero zero plus zero zero plus बीस प्लस छः। तो छः इकाई, इसमें दो दहाई, ये ज़ीरो सैकड़ा, ज़ीरो हज़ार और ये छः दस हज़ार है, यानी साठ हज़ार। तो दस हज़ार के स्थान पर छः, फिर हज़ार के स्थान पर ज़ीरो, फिर सैकड़ा के स्थान पर ज़ीरो, दहाई के स्थान पर दो और इकाई के स्थान पर छः। तो संख्या बन जाएगी साठ हज़ार छब्बीस। यानी ये सिर्फ आपको अंक उठाने हैं। जैसे ये दस हज़ार है तो दस हज़ार के स्थान पर कौन सा अंक है? तीन। फिर नौ हज़ार है तो हज़ार के स्थान पर नौ, ये नौ सौ तो सैकड़ा के स्थान पर अंक आ जाएगा नौ। फिर ज़ीरो दहाई तो दहाई के स्थान पर ज़ीरो, फिर इकाई के स्थान पर आठ, इस तरह से। तो इसका चौथा और पांचवा प्रश्न है ये आप स्वयं करेंगे, बाकी के प्रश्न अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।